एक लाख रुपए पर मंथ, पाँच लाख रुपए पर मंथ, एक करोड़ रुपए पर, या अपनी पर्सनैलिटी में वो स्पार्क लाना चाहते हैं कि लोग आपसे प्रभावित हो। क्या आप ऐसी गाड़ी में बैठना पसंद करेंगे जिसके पास जब आप लिखते हैं ना बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, उसका मतलब। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम लोगों ने आपके लिए क्वेश्चन आंसर टाइम निकाला है जिसमें हम हमारे वैल्यूएबल सब्सक्राइबर और व्यूअर्स के सभी सवालों के जवाबों को देने का प्रयास करते हैं। आपके मन में कोई भी प्रश्न है बिजनेस से रिलेटेड या किसी भी तरह का कोई प्रश्न है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हमारी टीम उन सभी क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ती है और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस को सिलेक्ट करके हम आने वाली वीडियो में कवर करते हैं। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके सवाल का जवाब हमारे वीडियो के माध्यम से दें तो तुरंत कमेंट बॉक्स में अपना सवाल ज़रूर लिखें। फ्रेंड्स, हम में से बहुत सारे लोग अपने लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहते हैं। कहते हैं ना कि how to achieve your goal, आपको ये पता होना ज़रूरी है। लक्ष्य हम हासिल करना चाहते हैं लेकिन हमें नहीं पता कि अपने लक्ष्यों को कैसे हासिल किया जाता है। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये पूछा कि सर आपने अपनी लाइफ में इतनी बड़ी इंडस्ट्री खड़ी कर दी, आपने इतने सारे शोरूम बना दिए, तो आपने अपने लक्ष्य कैसे डिसाइड किए और कैसे लक्ष्यों को हासिल किया, इसके बारे में थोड़ा सा ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, आज इसी विषय पर हम बात करेंगे। ध्यान रखिए, क्या आप ऐसी गाड़ी में बैठना पसंद करेंगे जिसके ऊपर कोई नंबर प्लेट ना हो, कोई पता ना हो कि गाड़ी कहाँ जाने वाली है? या आप ऐसे जहाज़ में सवार होना शुरू करेंगे जिसमें कोई कैप्टन ना हो और कैप्टन ने ना बताया हो कि जहाज़ कहाँ जाने वाला है? अगर आप ऐसे जहाज़ में बैठ भी जाते हैं ना, तो या तो आप रास्ते से भटक जाएंगे, या आपका जहाज़ पानी में कहीं गुम हो जाएगा, या पानी में डूब जाएगा, या किसी ऐसे स्थान पर पहुंच जाएगा जहां पर आप जाना नहीं चाहते थे। अगर कुछ समय की दूरी तय करने के लिए भी आप निर्धारित लक्ष्य चाहते हैं, समय चाहते हैं कि वो जगह आप कितने बजे पर पहुंचने वाले हैं, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि आप ऐसा जीवन व्यतीत करें जिसमें आपको ये पता ही ना हो कि आपके लक्ष्य क्या हैं, आप क्या हासिल करना चाहते हैं और हासिल करने के स्टेप्स क्या हैं। तो सबसे पहला काम क्या करना है, डिफाइन योर गोल्स. अपने गोल्स को डिफाइन करें, क्योंकि ना गोल जो होते हैं ना फ्रेंड्स, वो अलग-अलग तरह के होते हैं। फाइनेंशियल goal अलग होता है, सोशल goal अलग होता है, फैमिली goal अलग होता है, पर्सनल goal अलग होता है, फिटनेस goal अलग होता है, बहुत सारे तरह के goal होते हैं। तो सबसे पहले एक शीट बनाएं और वहाँ डिफाइन करें अलग-अलग तरह के गोल्स को। जैसे आपका पर्सनल goal क्या है, पर्सनल अपनी, अपने डेवलपमेंट के लिए आप क्या करना चाहते हैं, आप अच्छी बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं, फैट लॉस करना चाहते हैं, आप अपनी फिजिक में स्ट्रेंथ डेवलप करना चाहते हैं, अपने अपने आप को मेंटली स्ट्रांग बनाना चाहते हैं, पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स को डेवलप करना चाहते हैं, प्रेजेंटेशन स्किल्स को डेवलप करना चाहते हैं, या अपनी पर्सनैलिटी में वो स्पार्क लाना चाहते हैं कि लोग आपसे प्रभावित हो सकें। तो सबसे पहले अपने पर्सनल गोल्स को डिफाइन करें। उसके बाद परिवार को लेके आपके क्या goal हैं, परिवार में किस तरह का माहौल आप बनाना चाहते हैं, अपने परिवार को किस दिशा में ले जाना चाहते हैं। तो आपके पारिवारिक goal क्या हैं कि आप कितना समय अपने परिवार को देने वाले हैं और अपने परिवार में किस तरह के गुण, किस तरह के संस्कार आप डालने वाले हैं, ये डिफाइन करें। उसके बाद आपके सोशल goal क्या हैं, आपके सामाजिक goal क्या हैं, आप समाज में किस तरह की प्रतिष्ठा हासिल करना चाहते हैं, आप कितना बड़ा सोशल नेटवर्क डेवलप करना चाहते हैं, आप सोशल नेटवर्क में लोगों को किस तरह से अपने आप को दर्शाना चाहते हैं, कैसे अपने आप को दिखाना चाहते हैं, आपके सोशल goal डिफाइन करें। उसके बाद फाइनेंशियल goal क्या आपने डिफाइन किए ये भी आपको नोट करने पड़ेंगे, चाहे आप जॉब करते हो चाहे आप बिजनेस करते हो, आपका फाइनेंशियल goal क्या है। अब फाइनेंशियल goal का मतलब ये नहीं कि बहुत पैसा कमाना चाहते हैं। जब आप लिखते हैं ना बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, उसका मतलब आपका goal डिफाइंड ही नहीं है। आपको ज़रूरत है अपने goal को डिफाइन करने की। पचास हज़ार रुपये पर मंथ, एक लाख रुपये पर मंथ, पाँच लाख रुपये पर मंथ, एक करोड़ रुपये पर मंथ। सबसे पहले अपने goal को डिफाइन करें। जब आपके पास डिफाइंड सेपरेट सेपरेट शीट्स होंगी अलग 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 goal को हासिल करने के लिए, तब आप अलग अलग goal के लिए अलग अलग टारगेट बनाने में सक्षम होंगे। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? और फ्रेंड्स मैं अपनी लाइफ में भी यही सारे काम करता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, राइट डाउन योर goal. अपने सारे के सारे गोल्स नोट करें। अलग अलग गोल्स के लिए अलग अलग समय अवधि होती है, अलग अलग तरीका होता है, इसीलिए हर goal के लिए एक अलग शीट बनाएं। और जब आप अपने सारे goal को लिखेंगे तो उसके बाद में जब आप अपने goal को लिख चुके होंगे तो डिफाइन करना होगा कि वो सारे के सारे goal किस डेडलाइन में आप हासिल करना चाहते हैं, है ना। हर एक goal का एक डेडलाइन होता है कि भाई इतने समय में ये काम कंप्लीट कर लूँगा। जैसे मान लीजिए जिस समय मैं नाइन्टी सिक्स के जी का था, बहुत फैटी था, फोर्टी सेवन इंचज़ कमर का साइज़ था, नाइन्टी सेवन के जी, नाइन्टी सिक्स के जी, नाइन्टी सेवन के जी के आसपास मेरा बॉडी वेट था, तब मैंने डिसाइड किया कि मुझे ट्रांसफॉर्मेशन करना है। और उस ट्रांसफॉर्मेशन में मैंने डिसाइड किया कि इतनी बड़ी जर्नी को तय करने में लंबा समय लगेगा, तो मैंने वन ईयर का समय अपनी डेडलाइन में दिया कि एक साल की समय अवधि में मैं इस goal को हासिल करूंगा, है ना। तो हमने क्या किया, एक डेडलाइन डिसाइड की। उस डेडलाइन के आधार पर पहुंचने की गति कम या ज़्यादा की जा सकती है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना चाहते हैं जिसके बीच की दूरी दस किलोमीटर है, और यदि आपको वहाँ पर जल्दी पहुँचना है और आप किसी कारणवश लेट हो गए हैं, तो अब आपने चलने की गति को तेज करेंगे या ड्राइविंग की गति को फास्ट करेंगे। या मान लीजिए आप समय से पहले निकल गए और आप वहाँ पर पहुँचने वाले हैं, प्रोग्राम शुरू होने से पहले आप पहुँचने वाले हैं, तो आप क्या करेंगे, थोड़ी स्पीड घटा लेंगे ताकि पहुँचने में समय लगे। इसका मतलब आपको अपनी डिफाइंड डेस्टिनी पर पहुँचने के लिए भी अपनी स्पीड में प्लस माइनस करना पड़ता है। ठीक उस तरह से अपने गोल्स को डेडलाइन दें। डिफाइन विद टाइम, कितना समय लगेगा या कि क्या क्वालिटी का आपको चाहिए आपका goal या कितनी क्वांटिटी का चाहिए।
फाइन, ये डिपेंड करता है क्वालिटी है, क्वांटिटी है, टाइम है, इसको डिफाइन करें। जैसे मैंने आपको बताया कि भाई क्वांटिटी की बात करूं तो मेरा 96 केजी वेट था, मैंने डिसाइड किया कि 69, इसको रिवर्स कर देंगे, डिजिट को रिवर्स कर देंगे और 69 केजी वेट करेंगे। तो इसको क्या कहेंगे, हमने क्वांटिटी डिफाइन कर दी कि भाई 96 से 69। क्वालिटी क्या हो सकता है कि आप जो प्रोडक्ट आज बना रहे हैं वो बी क्वालिटी का है, आप कैसे A plus A plus quality पर उसको लेकर आएंगे, बहुत स्टैंडर्ड कैसे डेवलप करेंगे। फाइन, टाइम, टाइम लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आपने कहा कि मुझे एक करोड़ रुपए का टारगेट अचीव करना है, कितने समय में? एक महीने में, छः महीने में, एक साल में, पाँच साल में, दस साल में। आप डिफाइन तो करें, उसका टाइम लाइन भी डिफाइन करें, क्वांटिटी भी डिफाइन करें, क्वालिटी भी डिफाइन करें। उसके बाद develop your skill sets. Friends, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए आज आप जिस भी जगह पर है ना, वो इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है कि आपकी योग्यता क्या है। ये बात बड़ी कड़वी हो सकती है। एक बहुत बड़े महान संत ने कहा था कि लोग कहते हैं कि आज मैं यहाँ होता, मेरी जॉब ऐसी होती, मेरा घर ऐसा होता, मेरा परिवार ऐसा होता, मैं इस कंट्री में जॉब करता या इस कंपनी में जॉब करता, मेरी इतनी सैलरी होती। तो उन्होंने कहा कि बेटा आज आप जिस भी स्थान पर हैं, वास्तविकता में आपकी औकात ही इतनी है। औकात बड़ा कड़वा शब्द होता है। तो उन्होंने कहा कि आपकी औकात ही इतनी जितना आपको मिल रहा है। कुछ अपवाद छोड़ दिए जाएं तो बहुत सारे लोग केवल उतना ही पा पाते हैं जितनी उनके अंदर योग्यता होती है। इसीलिए डेवलप योर स्किल सेट, अपनी स्किल को डेवलप करें। जब मैंने जिम जाना शुरू किया था ना, तो 10 किलो का डंबल मुझे बहुत हैवी लगता था। आज 25 किलो का डंबल से मैं वार्म अप करता हूँ। आपको लग रहा होगा सर 25 किलो डंबल के वार्म अप की बात कर रहे हैं, तो मेरा फिटनेस का चैनल है मेटास फिटनेस, वहाँ जाओ, मेरी सारी ट्रांसफॉर्मेशन की वीडियोस देखो, then you will come to know कि कैसे मैंने अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्म किया। और वहाँ छोड़िए, आप इसी चैनल पर 2017 की वीडियो पर जाइए, 16 की वीडियो पर जाइए, तो आपको पता लगेगा कि 96 केजी का बंदा कैसे ट्रांसफॉर्म होकर आज आपके सामने खड़ा है। तो सबसे पहले अपनी स्किल सेट को डेवलप करो, और वो स्किल सेट किसी भी तरह की हो सकती है, जैसे बिजनेस लर्निंग स्किल्स, जॉब में कैसे इंक्रीमेंट मिले, जॉब में कैसे आगे बढ़े, जॉब से रिलेटेड लर्निंग स्किल्स, या अगर आप आ, कोई टारगेट अचीव करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए सोशल नेटवर्क बनाना चाहते हैं, तो सोशल नेटवर्क से जुड़ने के स्किल्स को आपको डेवलप करना होगा। आप अपनी फैमिली में अच्छा एटमोसफेयर बनाना चाहते हैं, तो आपको happiness, family, care, love, affection, contribution, इस तरह की चीज़ों पर ध्यान देना होगा। आप अपने बिजनेस को डेवलप करना चाहते हो, business learning videos, business learning books, business learning seminars, workshops आपको अटेंड करनी होगी। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने समय में क्या टारगेट अचीव करना चाहते हैं और उसको अचीव करने के लिए कौन-कौन से स्किल्स हैं जो आपके लिए डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। जब आप स्किल्स को डेवलप करेंगे तो आप कम समय में ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने लक्ष्यों तक पहुंच पाएंगे। Next and the most important thing, take the first step and don't wait for the right time. बहुत सारे लोगों के अंदर ना एक कमी होती है। वो क्या कमी होती है? वो कभी भी फर्स्ट स्टेप नहीं ले पाते हैं।
मैंने बहुत बार देखा है कि लोग ये डिसाइड करते हैं कि कल से हम पार्क जाना शुरू करेंगे, और जब कल सुबह का समय आता है ना तो डिसाइड करते हैं हम मंडे से जाएंगे या एक तारीख से जाएंगे या न्यू ईयर से जाना शुरू करेंगे। वो सोचते हैं कि एक निश्चित समय आएगा जो बहुत शुभ समय होगा, लेकिन कामयाब लोग कभी भी शुभ समय का इंतज़ार नहीं करते। वो जिस समय पर काम शुरू करते हैं तभी से समय शुभ शुरू हो जाता है। इसीलिए take the first step, don't wait for the right time, the right time starts now. आप अभी शुरू करें तो अभी से आपका बेहतर समय शुरू हो जाता है। फाइन, कंटिन्यू टू कंप्लीशन। आप जब तक ना रुकें जब तक आप सफल ना हो जाएं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए ना एक स्टेप बढ़ाते हैं, दूसरा स्टेप बढ़ाते हैं, तीसरा स्टेप बढ़ाते हैं, और कुछ बहुत ज़्यादा अचीव नहीं होता, तो हमें लगता है कि यार अब तो चलो छोड़ देते हैं इसको, हो तो रहा ही नहीं है। जब मैंने जिम जाना शुरू किया था तो मैं एक दिन गया, दो दिन गया, तीन दिन गया, दस दिन गया, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखाई देता था। लेकिन जैसे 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 समय अवधि बढ़ती जाएगी आप अपने लक्ष्य के तरफ एक एक कदम चलकर आगे बढ़ते जाएंगे और एक दिन आप देखेंगे कि एक बहुत बड़ा फासला आपने तय कर लिया है, और जब मुड़कर देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि आप बहुत आगे पहुंच चुके हैं। इसीलिए कंटिन्यू रहें जब तक जब तक आप अपने लक्ष्य को हासिल ना कर लें, उसके डेस्टिनेशन तक पहुंच ना जाएं। उसके बाद अप्रिशिएट योरसेल्फ। बहुत सारे लोगों के अंदर एक कमी और होती है, जिम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं और घर पर आके कहते हैं यार हो तो कुछ रहा नहीं है, वेट तो घट नहीं रहा है। लगातार हमेशा अपने आप को नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से कन्विंस करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ ज़रूरत क्या है, अप्रिशिएट योरसेल्फ। जो भी आप काम कर रहे हैं, जब अपनी स्किल्स को डेवलप कर रहे हैं तो आपका अप्रिशिएशन होना चाहिए। आप लर्निंग कर रहे हैं, अप्रिशिएशन होना चाहिए। आप आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, अप्रिशिएशन होना चाहिए। तो अपने आप को अप्रिशिएट करें। And the next, if you are unable to achieve your goal as per your deadline, अगर आप अपने गोल को अचीव करने में अपनी डेडलाइन के अंतर्गत जो आपने डेडलाइन डिसाइड की थी उस डेडलाइन के अनुसार आप करने में असमर्थ हैं, तो फोकस करो उन रीजंस पर और जिनकी वजह से आप डेडलाइन के टाइम पर अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पा रहे हैं, और तुरंत उसको सॉल्व करने की प्रक्रिया में लग जाओ। मतलब यदि आपको ये पता है कि मैं अचीव कर लेता अगर मैं इन चीज़ों को सॉल्व कर लेता, तो सबसे पहले आप उन चीज़ों को सॉल्व करने में लग जाएं ताकि अगली समय अवधि के हिसाब से आप अपने गोल को अचीव कर सकें। वो कहते हैं ना कि एग्जामिनेशन में जब हम जाते हैं, एग्जाम आंसर शीट पर क्वेश्चन आंसर्स, क्वेश्चंस के आंसर्स लिखते हैं, और जब रिजल्ट आता है तो हमारे डिज़ायर्ड मार्क्स नहीं आते या हम फेल हो जाते हैं, तो हमें फिर समय मिलता है एक साल तैयारी करने का, या कुछ समय अवधि मिलती है तैयारी करने की, और फिर दोबारा हम अपनी गलतियों में सुधार करते हैं और अपने लक्ष्यों को हासिल करते हैं। ठीक उस तरह से अगर आपकी डिज़ायर्ड डेट पर, आपकी डेडलाइन पर आपके गोल अचीव नहीं हो रहे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोबारा से अपने ऊपर काम करें, अपने आप को अपग्रेड करें और अपने लक्ष्य को हासिल करने में लग जाएं, और फिर दोबारा ध्यान रखें कंटिन्यू टू कंप्लीशन। जैसे ही ये लाइन कंप्लीट हो then come back to continue to completion. आप उस चीज़ को दोबारा पूरा करने का प्रयास करें। फ्रेंड्स, अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हैं ना, तो दुनिया की कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप हासिल ना कर सकें, कोई भी ऐसा लक्ष्य नहीं है जिस पर आप पहुंच ना सकें, बशर्ते आप ये निर्धारित करें कि मुझे मेरे लक्ष्यों को प्राप्त करना है, उससे रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स आएगी उसको सॉल्व करना है। फ्रेंड्स, आपके मन में बिजनेस से रिलेटेड या किसी भी तरह का कोई भी प्रश्न है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं अपने बिजनेस टाइम से बहुत सारा एक्स्ट्रा टाइम निकालकर आप लोगों से बात करता हूं, आप लोगों को काउंसिल करने का प्रयास करता हूं, क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन, एक प्रोफेशनल बिजनेसमैन तैयार हो सके, ताकि भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बन के पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन कर सके। इसीलिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और वेल विशर्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।